नमस्कार दोस्तों, RajeshAyurvedicTips चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज का ये जो वृक्ष आप देख रहे हैं, ये पीपल की वृक्ष जो होता है, बरगद का जो वृक्ष होता है, जो गूलर का वृक्ष होता है, उसके परिवार में ये शामिल वृक्ष है दोस्तों। और बरगद की तरह ही इस वृक्ष में भी छोटे-छोटे फल लगते हैं। और दोस्तों, जिस प्रकार से बरगद, पीपल, गूलर में दूध निकलता है, ठीक उसी प्रकार से इस वृक्ष में भी दूध निकलता है। और दोस्तों, जिन जिन वृक्षों में दूध निकलता है वो निश्चित रूप से हमारे पेट के पाचन के लिए बहुत ही अच्छे माने जाते हैं। तो आज का ये औषधि वृक्ष प्लक्ष का वृक्ष है, जिसे सामान्य बोलचाल की भाषा में पाकड़ कहा जाता है। दोस्तों, मैंने इस वृक्ष का नाम प्लक्ष बताया आपको। प्लक्ष एक संस्कृत शब्द है। पुराणों के अनुसार प्लक्ष का मतलब एक द्वीप से है। उस द्वीप में हमेशा त्रेता युग जैसा वातावरण रहता है, सदाचारी सत्य बोलने वाले लोग वहाँ पर रहते हैं। ऐसा द्वीप जिसमें त्रेता युग जैसा वातावरण रहता है, उसी द्वीप में जो वृक्ष पाया जाता है वो यही पाकड़ का वृक्ष है, जिसे प्लक्ष कहा जाता है। इसको पिलखन भी कहा जाता है दोस्तों। और इस तरह से ये एक अत्यंत ही शक्तिशाली दैवी वृक्ष के रूप में ये जाना जाता है दोस्तों। इसके नीचे बैठने से हमारे शरीर की बहुत सारी बीमारियां कम हो जाती हैं। और दोस्तों, ये देखिए, इस प्रकार से ये बरसात के दिनों में इसके पत्ते हो जाते हैं। और दोस्तों, ये औषधि गुणों से भरपूर है। इसके पत्ते आप खा भी सकते हैं और इसकी छाल का प्रयोग आप अपनी बीमारियों को दूर करने में कर सकते हैं। दोस्तों, इस ये जो पाकड़ का वृक्ष है दोस्तों, इसकी जो शाखाएं होती हैं वो नीचे की तरफ काफ़ी ज़मीन तक आ जाती हैं। और इसलिए दोस्तों, और इसके जो पत्ते होते हैं वो बहुत ही घने सघन होते हैं। और इसलिए इस वृक्ष के नीचे बैठने से इतनी मनमोहक, इतनी अद्भुत शीतलता मिलती है, इतना मन प्रसन्न हो जाता है इस वृक्ष के नीचे आने से। इसके अलावा दोस्तों, वैदिक परंपरा के अनुसार दोस्तों, इस वृक्ष के नीचे यज्ञ इत्यादि कराने से अत्यंत अक्षय पुण्य फल की प्राप्ति होती है दोस्तों। दोस्तों, इस वृक्ष को और भी कई नामों से जाना जाता है। जैसे इसका एक नाम परकटी है, एक नाम इसका दोस्तों राम अंजीर है, और एक नाम इसका जो है ना कमंडल भी इसको कहते हैं कहीं कहीं। और दोस्तों, ग्रामीण क्षेत्रों में इसको पाकड़, पकड़िया आते इत्यादि नामों से जानते हैं दोस्तों। इस प्रकार से इस पौधे के, इस वृक्ष के कई सारे नाम हैं। और ये इसकी जो ये जो पत्ते हैं, ये डायबिटीज़ रोगी इनको खाएं तो उनका डायबिटीज़ कंट्रोल में रहता है दोस्तों। डायबिटीज़ रोगी लोग ये इसके ये पत्ते बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। दोस्तों, पाकड़ का वृक्ष जो है वो औषधि वृक्षों में गिनती होती है इसकी, और इसके सेवन से लीवर के डिसऑर्डर ठीक होते हैं और पेशाब संबंधी सभी रोग पूरी तरह से ठीक हो जाते हैं दोस्तों।
दोस्तों मित्रों, इस वृक्ष की जो तने की छाल होती है, उस छाल का काढ़ा बनाकर पीने से महिलाओं, माताओं, बहनों की कई प्रकार की यौन रोगों में ये फ़ायदा करता है। और दोस्तों, यदि सफ़ेद पानी की समस्या है या ब्लड ल्यूकोरिया है दोस्तों, रक्त प्रदर जैसी ये समस्याएं होती हैं, इस तरह की तमाम इन समस्याओं में दोस्तों ये इसका काढ़ा बनाकर पीने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है और धीरे धीरे वो बीमारी ठीक हो जाती है। और दोस्तों, यही काढ़ा पीने से, इसके तने की छाल उबाल कर पीने से दोस्तों पेट का पाचन बहुत ही अच्छा होने लगता है और पाचन क्रिया मजबूत हो जाती है। कुछ दिनों तक अगर इसका सेवन किया जाए तो कई सारे पेट के विकार दूर हो जाते हैं दोस्तों। इस प्रकार से दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और किसी नए पौधे के साथ फिर से आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।